दोस्तों, चौथे टेस्ट मैच के पहले दिन आकाशदीप सिंह ने कमाल की गेंदबाजी करते हुए इंग्लैंड को पूरी तरह पहले दिन ही ढेर कर दिया था, लेकिन Joe Root ने आखिरी में आकर कमाल की बल्लेबाजी करी और इंग्लैंड की जबरदस्त वापसी करा दी। जी हाँ दोस्तों, भारत और इंग्लैंड की टीम के बीच चौथा टेस्ट मुकाबला रांची के मैदान पर खेला जा रहा है, जहां इस बड़े मुकाबले में इंग्लैंड ने टॉस जीतते ही पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जहां इंग्लैंड का ये फैसला आज एक बार फिर से अच्छा साबित हुआ, क्योंकि इस मैच में जैक क्रॉली और बेन डक ने इंग्लैंड को एक बार फिर से बेहतरीन शुरुआत दिलवा दी थी और इन दोनों बल्लेबाजों ने पहले विकेट के लिए ही सैंतालीस रनों की शानदार पार्टनरशिप कर ली थी। लेकिन इसी बीच जब आकाशदीप सिंह ने जैक क्रॉली को क्लीन बोल्ड मार दिया था, लेकिन वो गेंद नो बॉल निकल गई थी और इस वजह से आकाशदीप सिंह को पहली टेस्ट विकेट मिलते मिलते रह गई। लेकिन जब इसके बाद आकाशदीप सिंह दसवां ओवर डाल रहे थे तो तब उन्होंने एक के बाद एक करके इंग्लैंड को दो झटके देते हुए बेन डकेट और ओली पोप को आउट कर दिया था। जहां दोस्तों पहले बेन डकेट 11 रन बनाकर आउट हुए थे तो ओली पोप तो अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। तो इसके बाद तीसरा झटका भी आकाशदीप सिंह ने सत्तावन रन के स्कोर पर इंग्लैंड को देते हुए जैक क्रॉली को क्लीन बोल्ड मार दिया और जैक क्रॉली 42 रन बनाकर आउट हुए थे। जहां उनके आउट होने के बाद जॉनी बेयरस्टो और Joe Root ने इसके बाद कमाल की बल्लेबाजी करी और इन दोनों बल्लेबाजों ने इंग्लैंड का स्कोर ही 100 रन के पार पहुंचा दिया था। लेकिन तभी 109 रन के स्कोर पर इंग्लैंड को चौथा झटका अश्विन ने देकर जॉनी बेयरस्टो को आउट कर दिया और बेयरस्टो 38 रन बनाकर आउट हुए थे और उनके आउट होने के बाद कप्तान बेन स्टोक्स बल्लेबाजी करने उतरे, लेकिन बेन स्टोक्स कुछ ज्यादा कमाल नहीं दिखा पाए और केवल तीन रन बनाकर रविंद्र जडेजा की गेंद का शिकार बन गए थे। जहां उनके आउट होने के बाद बैटिंग करने बेन फॉक्स उतरे और दोस्तों बेन फॉक्स इस मैच में कमाल की बैटिंग कर रहे थे। तो इसी बीच Joe Root ने अपना अर्धशतक पूरा कर डाला था और धीरे-धीरे करके दोनों बल्लेबाज इंग्लैंड का स्कोर 200 रन के पार पहुंचा दिया था। लेकिन इसी बीच 225 रन के स्कोर पर इंग्लैंड को छठा झटका मोहम्मद सिराज ने देकर बेन फॉक्से को आउट कर दिया था और वो सैंतालीस रन बनाकर आउट हुए थे। लेकिन एक तरफ इस मैच में Joe Root कमाल की बल्लेबाजी कर रहे थे और अपने शतक की ओर धीरे-धीरे आगे बढ़ते जा रहे थे, तो उनका साथ देने टॉम हार्टली उतरे थे। हालांकि दूसरी तरफ टॉम हार्टली को मोहम्मद सिराज ने क्लीन बोल्ड मार दिया था और वो तेरह रन बनाकर आउट हुए थे। जहां उनके आउट होने के बाद बैटिंग करने ओली रॉबिन्सन उतरे और दोस्तों रॉबिन्सन इस मैच में काफी आक्रामक बैटिंग कर रहे थे और इसी बीच दूसरी तरफ खड़े Joe Root ने इस मुकाबले में अपना शतक पूरा कर डाला था और इस तरह इंग्लैंड की टीम ने पहला दिन खत्म होने तक 302 रन बना लिए हैं सात विकेट के नुकसान पर और Joe Root 106 रन बनाकर नॉट आउट खड़े हैं। तो ओली रॉबिन्सन ने भी इकतीस रन बना लिए हैं और वो भी नॉट आउट हैं। और दोस्तों इंग्लैंड की टीम ने कमाल का प्रदर्शन करा है शुरुआती पांच विकेट गिर जाने के बाद।